मैं जिस बिद्याले में कार्य रथ हूँ, उस बिद्याले का नाम है अस्त्रोना तुछ बिद्याले को अगर आप इस बिद्याले के तमाम कलासरूम और पठन-पठन की ब्यवस्था को देखेंगे तो आप काफी खुसी महसूश करेंगे जारखंड का सुदुरवर्ती परखंड और इतना इंटेरियर जगह पर सरकार के तमाम उपक्रम को समूचित और सुबिवस्थित रूपशे उतार देने की कला इस बिद्याले के सिचकों में है और मुझे गर्व होता है कि मैं भी इस बिद्याले का एक सिचक हूँ इस बिद्याले में प्रोजेक्टर के माध्यम से भी सिच्छा दी जाती है और ICT Lab की भी ब्यवस्था की गई है जो योग्य सिचकों के दिशा निर्देश में संपन होती है और तकरीबन यहां दर्जनों PC मोनिटर लैप्टॉप कम्प्यूटर आदि ब्यवस्थित रूप से रखे गए हैं आईए अब इसके कुछ और पहलू जैसे इसमें आप तमाम जो विद्याले परिवेश को देखेंगे वाकई सरकार के समूचित पैसे का सुविवस्थित रूप से खर्च कर देने की कला विद्याले का रंग रोगन इसका परिवेश स्वच दिखाई पड़ता है यहाँ पानी की भी सप्लाई की जाती है और जो प्रश्पर सभी विद्याले मैं ऐसा देखने को नहीं मिलता है लेकिन यहाँ है यहाँ पे सेप्रिट ट्वाइलेट का भी विवस्था किया गया है गर्ल और बॉय के लिए आएए सबसे अच्छा चीज मैं दिखलाता हूँ इस विद्याले का नर्शरी भवन जिसको कहा जाता है अगर आप देखेंगे तो सरकार की तमाम रासे दिवारों पे उतार दिया गया है और यह एक जारखंड की परंप्रा या विवस्था का अंग माना जाएगा कि बच्चों को समूचित रूप से सिच्छा प्रदान की जाती है और यहां योग्य योग्य सिच्छक भी हैं जो बच्चों को तमाम एक्टिभीटी के माध्यम से पठन पाठन कराते नजर आते हैं आएए बच्चों का एक एक्टिभीटी का जलक देखते हैं इस विद्याले में टेडी वियर टेडी वियर टर्न अराउंड टेडी वियर टेडी वियर टच दग अराउंड टेडी वियर टेडी वियर पॉलिश और सुज टेडी वियर टेडी वियर आउप टू आ स्कूल यह इस विद्याले के कच्छा का एक अनमोल और सबसे मजबूत कड़ी है जो यहां सिच्छक हिंदी में अंग्रेजी में मैथेमेटिक्स में टी एलेम के माध्यम से सिच्छा प्रदान करने के दौरान ऐसा एक्टिविटी हॉल्डे संपादित करवाते हैं आएए अब इसका इस विद्याले का जो प्रोजेक्टर भवन है उसको हम लोग निरिच्छन करते हैं इस विद्याले में ICT लैब होने के साथ साथ यहां प्रोजेक्टर के माध्यम से भी बच्चों को सिच्छा प्रदान की जाती है आपको मेरा विद्याले कैसा लगा यह कॉमेंट करके जरूर बताईएगा आपके जवाब के प्रतिच्छा में